नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं भारतीय राजनीति पर कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए शुरुआत करते हैं। भारत के संविधान के उल्लंघन के लिए राष्ट्रपति के महाभियोग के लिए राष्ट्रपति को चौदह दिनों का लिखित नोटिस जारी किया जाता है। तो हमसे ये भी पूछ सकता है वो कि कितने दिनों का नोटिस जारी किया जाता है और किस लिए किया जाता है। तो हमको याद रखना होगा कि भारत के संविधान के उल्लंघन के लिए राष्ट्रपति के महाभियोग के लिए राष्ट्रपति को चौदह दिन का लिखित नोटिस जारी किया जाता है। उसके बाद अगला प्रश्न है, अगला फैक्ट है कि राज्यपाल के पास जिला अदालत के न्यायाधीशों को नियुक्त करने की शक्ति होती है। राज्य उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को राज्यपाल के परामर्श से राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त करता है। तो राज्य उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनको राज्यपाल के परामर्श से राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया करता है। तो हमको याद रखना होगा, ये पॉलिटी का एक इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है यहाँ से। इसके बाद अगला प्रश्न है कि भारत के उपराष्ट्रपति को उनके कार्यालय से परिषद के सभी तत्कालीन सदस्यों के बहुमत से पारित राज्यों के एक प्रस्ताव के द्वारा हटाया जा सकता है। तो भारत का जो उपराष्ट्रपति है उनको कार्यालय से परिषद के सभी जो तत्कालीन सदस्य हैं उनके बहुमत से पारित जो राज्यों के एक प्रस्ताव है उसके द्वारा हटाया जा सकता है और लोकसभा द्वारा सहमति व्यक्त की जा सकती है। तो इस तरीके से भारत के उपराष्ट्रपति को कार्यालय से हटाया जा सकता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, एक उपराष्ट्रपति को संसद के किसी भी सदन का सदस्य या किसी राज्य विधायिका का सदस्य नहीं होना चाहिए। तो ये जो भी एक हमारा उपराष्ट्रपति है उसको संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होना चाहिए और किसी राज्य विधायिका का सदस्य नहीं होना चाहिए। यदि कोई ऐसा व्यक्ति चुना जाता है तो उसे उस तिथि को घर पर अपना पद खाली करने के लिए समझा जाता है जिस दिन वह उपराष्ट्रपति के कार्यालय में प्रवेश करता है। तो अगर ऐसा कुछ सिचुएशन बन जाती है तो जिस दिन भी वो उपराष्ट्रपति के कार्यालय में प्रवेश करेगा उसको वो अपना पद त्याग करना पड़ेगा। इसके बाद अगला फैक्ट है कि राष्ट्रपति शेष कार्यालय के लिए एक राज्य से दूसरे राज्य में नियुक्त राज्यपाल को स्थानांतरित कर सकता है। तो जो भी राष्ट्रपति है वो शेष कार्यकाल के लिए राज्य से एक राज्य से दूसरे राज्य में जो राज्यपाल होता है उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा एक राज्यपाल जिसका कार्यालय समाप्त तो हो चुका है उसी राज्य या किसी अन्य राज्य में फिर से नियुक्त किया जा सकता है। तो जो भी राज्यपाल है अगर उसका कार्यकाल समाप्त हो गया है तो उसको फिर से भी हम आ, मतलब जो राष्ट्रपति है वो राज्यपाल को नियुक्त कर सकता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, अनुच्छेद पचपन राष्ट्रपति चुनाव के तरीके से संबंधित है। जो अनुच्छेद हमारा पचपन है वो राष्ट्रपति चुनाव के तरीके से संबंधित है। अनुच्छेद साठ राष्ट्रपति की शपथ और पुष्टि से संबंधित है और अनुच्छेद एक सौ तेईस एक अध्यादेश को लागू करने के लिए राष्ट्रपति की शक्ति से संबंधित है। और राष्ट्रपति किसी भी समय लोकसभा को त्यागपत्र संबोधित करके अपने पद से इस्तीफा दे सकता है। तो राष्ट्रपति इस्तीफा कैसे दे, दे सकता है? लोकसभा को त्यागपत्र संबोधित करके। तो ये हो गए हमारे इंपॉर्टेंट प्रश्न राष्ट्रपति से जुड़े हुए भारतीय राजनीति के महत्वपूर्ण प्रश्न। उम्मीद है आपको ये प्रश्न पसंद आए होंगे, आपके एग्जाम में काम आएंगे।
और अगर आपको इन प्रश्नों का फटाफट फट रिवीजन करना है एग्जाम से पहले तो हमारे इस वीडियो को डाउनलोड कर लें या फिर वॉच लेटर में सेव कर लें, ताकि जब भी आप एग्ज़ाम देने जाएं तो आप इन प्रश्नों को रिवीजन कर सकें।